हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, नमस्कार। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। I hope आप सभी अच्छे होंगे। अभी तक हमने क्लास नाइन्थ का चैप्टर फर्स्ट स्टार्ट किया था। इसकी हम एक्सरसाइज 1.1, 1.2 और 1.3 के एग्जांपल्स कर चुके हैं। आज हम एक्सरसाइज 1.3 स्टार्ट करने जा रहे हैं। ओके, फर्स्ट आपका क्वेश्चन है, write the following in decimal form and say what kind of decimal expansion each have. इसमें आपको ये बताना है कि ये जो हमारे डेसिमल फॉर्म में इसको कन्वर्ट करना है, उसके बाद हमें ये बताना है कि ये जो आपके एक्सपेंशन है ये आपके टर्मिनेटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग है, कैसे हैं आपके। टर्मिनेटिंग आपका वो होता है जहाँ पर आपका रिमाइंडर ज़ीरो आ जाए, और नॉन टर्मिनेटिंग वो होता है जिसमें आपका चलता जाएगा, वो रिपीट होता जाएगा। ओके, जैसे फर्स्ट हमारा है thirty six divide by hundred, तो इसको हम ज़ीरो पॉइंट थ्री सिक्स लिख सकते हैं ईजिली, है ना। थर्टी सिक्स को अगर आप डिवाइड करते हैं हंड्रेड से तो आपका ये देखिए नहीं जा रहा है, तो ज़ीरो पॉइंट यहाँ पर ज़ीरो, हंड्रेड थ्री ज़ा थ्री हंड्रेड हो गया, उसके बाद सिक्स ज़ीरो और एक और ज़ीरो हमने लगाई तो हंड्रेड सिक्स ज़ा सिक्स हंड्रेड, ये आ गया। Answer will be zero point three six. तो ये आपका टर्मिनेट हो गया, मतलब ख़त्म हो गया दो, तो जो ये हमारा एक्सपेंशन होगा ये आपका टर्मिनेटिंग होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका है वन बाई इलेवन। अब देखिए इसको डिवाइड करिए, वन को अगर आप इलेवन से डिवाइड करते हैं तो ये नहीं जा रहा, ज़ीरो पॉइंट यहाँ पर ज़ीरो लग गई, अभी भी नहीं जा रहा, एक और ज़ीरो लगेगी तो यहाँ पर भी ज़ीरो लग जाएगी। इलेवन नाइन ज़ा नाइन्टी नाइन हो गया, अब ये वन आ गया फिर से, ठीक है। अब हमने फिर से एक और उतारी, नहीं जा रहा, फिर ज़ीरो लगाई, एक और ज़ीरो उतारेंगे, इलेवन नाइन ज़ा हंड्रेड, तो ये आपका बार बार इलेवन नाइन ज़ा सॉरी नाइन्टी नाइन, ये आ गया फिर से वन, तो ये आपका बार बार रिपीट हो रहा है। ये देखिए zero point zero nine zero nine ये रिपीट हो रहा है, तो that is your non terminating, ये क्या आपका नॉन टर्मिनेटिंग होगा, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड है आपका जैसे फोर वन बाई एट, ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में दे रखा है, इसको आप पहले इम्प्रॉपर में कन्वर्ट कीजिए। एट फोर जा थर्टी टू और वन तो थर्टी थ्री बाई एट। अब आप थर्टी थ्री को एट से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा हमारा, थर्टी थ्री है आपका, एट से डिवाइड किया तो एट फोर जा थर्टी टू हो गया, थ्री में से टू गया वन, अब ये ज़ीरो पॉइंट लग जाएगा तो यहाँ पे भी पॉइंट, एट वन ज़ा एट, टेन में से एट गया टू ज़ीरो, एट टू ज़ा सिक्सटीन, ये फोर ज़ीरो, एट फाइव ज़ा फोर्टी, ये आपका देखिए रिमाइंडर इसमें ज़ीरो आ गया। It means this is your terminating. अगर आपका रिमाइंडर ज़ीरो आ जाता है तो वो आपका टर्मिनेटिंग हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका है थ्री बाई थर्टीन, फोर्थ है थ्री बाई थर्टीन, थ्री को अंदर रखिए, थर्टीन से डिवाइड करेंगे हम, zero zero point thirteen, two जा ट्वेंटी सिक्स, टेन में से सिक्स गया फोर आएगा, ज़ीरो, थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन, टेन में से नाइन गया वन, अब ये ज़ीरो नहीं जा रहा तो ज़ीरो लगा देंगे, एक और ज़ीरो, थर्टीन, उसके बाद आएगा ये थर्टीन फाइव ज़ा एटी फाइव और थर्टीन सिक्स ज़ा नाइन्टी एट, तो थर्टीन सिक्स ज़ा नाइन्टी एट, ये रहेगा टू आ गया, फिर से ज़ीरो, ये आपका चलता ही जा रहा है, ठीक है। तो this is also non terminating. Next आपका है फोर एंड फाइव है, ये आप खुद करके देखेंगे, ओके। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन हमारा, you know that, हमें पता है वन बाई सेवन को हम zero point one four two eight five seven लिख सकते हैं। हम पीछे इसका एग्जाम्पल भी करके आए हैं, ये देखिए ये है आपका एग्जाम्पल, कहाँ गया, ये रहा यहाँ पे, ये वाला, ये हमने किया था वन बाई सेवन, तो इसकी हमें हमारे पास क्या वैल्यू आई थी, zero point one four two eight five seven, ठीक है। तो यही वैल्यू आगे दे रखी है उन्होंने कि ये देखिए वन बाई सेवन को हमने zero point one four two eight five seven इसके ऊपर बार लगाया हुआ, इट मीन्स क्या है, यही डिजिट आपकी बार बार रिपीट हो रही हैं, ठीक है। तो देखिए अब हमें क्या करना है, can you predict what the decimal expansions of two by seven, three by seven, four by seven, five by seven, six by seven, इसको हमें करना है। देखिए बहुत ही ईजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वन बाई सेवन की वैल्यू क्या दे रखी है आपकी, zero point one four two eight five seven, और ये आपका रिपीट हो रहा है, तो हमें निकालनी टू बाई सेवन की, तो two multiply one by seven लिख सकते हैं इसको हम, बिल्कुल लिख सकते हैं। टू से मल्टीप्लाई कीजिए, टू सेवन जा फोर्टीन, वन, टू फाइव जा टेन, वन इलेवन, टू एट जा सिक्सटीन और वन सेवनटीन, टू टू जा फोर और फाइव, टू फोर जा एट, टू वन जा टू और पॉइंट ज़ीरो, तो ये आ जाएगी आपकी वैल्यू टू बाई सेवन की, ठीक है। वन बाई सेवन की जो वैल्यू है उसको आप टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो आपकी टू बाई सेवन की वैल्यू। ऐसे ही थ्री बाई सेवन में वन बाई सेवन की जो वैल्यू उसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो आपकी थ्री बाई सेवन की, ऐसे ही फोर बाई सेवन की, ऐसे ही फाइव बाई सेवन की, ऐसे ही सिक्स बाई सेवन की वैल्यूज़ आ जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, चलिए आज हम ये टू क्वेश्चन ही करते हैं, उसके बाद थर्ड फोर्थ ये एक जैसे क्वेश्चंस हैं, इनको मैं नेक्स्ट वीडियो में कराती हूँ। आई होप आपको समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो please like share and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई कमेंट है तो प्लीज़, अगर कोई आपका डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप मेरे को लिख सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगी आपके कमेंट को क्लियर करने की। Thanks for watching, bye.